मेरे प्यारे देशवासियों, हमारा देश इतना विशाल है, इतना विविधताओं से भरा हुआ है, इतना पुरातन है कि बहुत सी बातें हमारे ध्यान में ही नहीं आती हैं और स्वाभाविक भी है। वैसी एक बात मैं आपके शेयर करना चाहता हूँ। कुछ दिन पहले माई गॉव पर एक कमेंट पर मेरी नजर पड़ी। ये कमेंट असम के नौगांव के श्रीमान रमेश शर्मा जी ने लिखा था। उन्होंने लिखा, ब्रह्मपुत्र नदी पर एक उत्सव चल रहा है जिसका नाम है ब्रह्मपुत्र पुष्कर। चार नवंबर से सोलह नवंबर तक ये उत्सव था और इस ब्रह्मपुत्र पुष्कर में शामिल होने के लिए देश के भिन्न-भिन्न भागों से कई लोग वहां पर शामिल हुए। ये सुनकर के आपको भी आश्चर्य हुआ ना? हाँ, यही तो बात है। ये ऐसा महत्वपूर्ण उत्सव है और हमारे पूर्वजों ने इसकी ऐसी रचना की है कि जब पूरी बात सुनोगे तो आपको भी आश्चर्य होगा। लेकिन दुर्भाग्य से इसका जितना व्यापक प्रचार होना चाहिए, जितनी देश के कोने-कोने में जानकारियां होनी चाहिए, उतनी मात्रा में नहीं होती है। और ये भी बात सही है कि इस पूरा आयोजन एक प्रकार से एक देश एक संदेश और हम सब एक है, उस भाव को भरने वाला है, ताकत देने वाला है। सबसे पहले तो रमेश जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मन की बात के माध्यम से देशवासियों के बीच यह बात शेयर करने का निश्चय किया। आपने पीड़ा भी व्यक्त की है कि इतने महत्वपूर्ण बात की कोई व्यापक चर्चा नहीं होती है, प्रचार नहीं होता है। आपकी पीड़ा मैं समझ सकता हूँ। देश में ज्यादा लोग इस विषय में नहीं जानते हैं। हाँ, अगर शायद किसी ने इसको इंटरनेशनल रिवर फेस्टिवल कह दिया होता, कुछ बड़े शानदार शब्दों का उपयोग किया होता, तो शायद हमारे देश में कुछ लोग हैं जो जरूर उस पर कुछ न कुछ चर्चाएं करते और प्रचार भी हो जाता। मेरे प्यारे देशवासियों, पुष्करम, पुष्करालु, पुष्करा, क्या आपने कभी ये शब्द सुने हैं? क्या आप जानते हैं? आपको पता है ये क्या है? मैं बताता हूं। यह देश की बारह अलग अलग नदियों पर जो उत्सव आयोजित होते हैं उसके भिन्न भिन्न नाम है। हर वर्ष एक नदी पर, यानी उस नदी का नंबर फिर बारह वर्ष के बाद लगता है। और यह उत्सव देश के अलग अलग कोने की बारह नदियों पर होता है, बारी बारी से होता है और बारह दिन चलता है। कुंभ की तरह ही यह उत्सव भी राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा देता है और एक भारत श्रेष्ठ भारत के दर्शन कराता है। पुष्करम यह ऐसा उत्सव है जिसमें नदी का महात्म्य, नदी का गौरव, जीवन में नदी की महत्ता ये सहज रूप से उजागर होती है। हमारे पूर्वजों ने प्रकृति को, पर्यावरण को, जल को, जमीन को, जंगल को बहुत अहमियत दी। उन्होंने नदियों के महत्व को समझा और समाज को नदियों के प्रति सकारात्मक भाव कैसा पैदा हो, एक संस्कार कैसे बने, नदी के साथ संस्कृति की धारा, नदी के साथ संस्कार की धारा, नदी के साथ समाज को जोड़ने का प्रयास, ये निरंतर चलता रहा। और मजेदार बात यह है कि समाज नदियों से भी जुड़ा और आपस में भी जुड़ा। पिछले साल तमिलनाडु के तामीरबरनी नदी पर पुष्करम हुआ था। इस वर्ष यह ब्रह्मपुत्र नदी पर आयोजित हुआ और आने वाले साल तुंगभद्रा नदी आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटक में आयोजित होगा। एक तरह से आप इन बारह स्थानों की यात्रा एक टूरिस्ट सर्किट के रूप में भी कर सकते हैं। यहाँ मैं असम के लोगों की गर्मजोशी और उनके आतिथ्य की सराहना करना चाहता हूँ, जिन्होंने पूरे देश से आए तीर्थयात्रियों का बहुत सुंदर सत्कार किया। आयोजकों ने स्वच्छता का भी पूरा ख्याल रखा, प्लास्टिक फ्री जोन सुनिश्चित किए, जगह जगह बायो टॉयलेट्स की भी व्यवस्था की। मुझे उम्मीद है कि नदियों के प्रति इस प्रकार का भाव जगाने का ये हजारों साल पुराना हमारा उत्सव भावी पीढ़ी को भी जोड़े। प्रकृति, पर्यावरण, पानी, ये सारी चीजें हमारे पर्यटन का भी हिस्सा बने, जीवन का भी हिस्सा बने।